नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas का चार्ट है जिसमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में और करंट लाइव मार्केट में जिस तरीके की मूवमेंट रही है उनको देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं, जिनको देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू बनता है। हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए, थोड़ा सा मार्केट में वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड को लेने से पहले। देखिए दोस्तों, पिछले दो दिनों में हमने Natural Gas में एक अच्छी करेक्शन देखी है। 251 के प्राइस से 227 का एक लो लेवल लग गया, मतलब करीब करीब चौबीस रुपए की एक करेक्शन, चौबीस रुपए की करेक्शन दो ट्रेडिंग डेज में, और वो भी continuously, no volatility, straight downward trend. और उसके और उसमें भी इसने जिन लेवल्स को ब्रेक किया है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है। मार्केट ने कहीं भी सस्टेन नहीं किया है, धीरे धीरे कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड बना रहा। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से, वहाँ थोड़ा सा हमें चीज़ें क्लियर होंगी। मार्केट ओपन हुआ था, ओपनिंग के टाइम से ही इसमें एक धीरे धीरे करेक्शन मोड बना रहा था। नीचे आया मार्केट और इस तरीके से यहाँ थोड़ा सा इस, इसने अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश की थी। आ, फिर से करेक्शन कंटिन्यू रही, इवनिंग सेशन में भी करेक्शन कंटिन्यू रही। उसके बाद भी मार्केट बिल्कुल एंड तक डाउन साइड व्यू को लेकर कंटिन्यू रहा। और अभी भी हम मार्केट देख रहे हैं फ्लैट ओपनिंग है, कोई बहुत मेजर अपसाइड या डाउन साइड नहीं है, और 230 पर अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है। 251 का वन से थोड़ा ऊपर का इसका एक हाई लगा था जो मंडे मॉर्निंग का था, और वहाँ से लेकर अभी तक एक डाउनवर्ड्स ट्रेंड में ही मार्केट ट्रेड कर रहा है। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट की तरफ, वहाँ हम देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो ये पिछले दिनों का इसका ट्रेंड है। मार्केट ने फ्राइडे को यहाँ क्लोजिंग दिखाई थी, मंडे को ये ओपनिंग हुई, और वहाँ से अगर हम देखें तो आप ये देखेंगे कि कंटिन्यूसली एक स्ट्रेट डाउन ट्रेंड इस तरीके से, कहीं पर भी इसमें कोई बाइंग नज़र नहीं आई है। लगातार एक के बाद एक नए लो प्राइसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। जिन प्राइसेस की बात हम कर रहे थे वो सारे ब्रेक किए हैं। सबसे पहले 246 था, वो ब्रेक किया, वहाँ से मार्केट नीचे आता रहा। उसके बाद 239 या 237, आ, मुझे भी ध्यान नहीं आ रहा क्या प्राइस था, वो ब्रेक किया, वहाँ से नीचे आता रहा। फिर एक फाइनल प्राइस था 231, जो इसमें एक ब्रेकडाउन का प्राइस था, मतलब उसके वो वो प्राइस था जिसके बाद इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हैं। और मतलब कल जैसे मार्केट दो सौ सत्ताईस रुपये पचास पैसे का इसने लो लगाया था, तो इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हैं, पर वो थोड़ा सा उस टाइम थोड़ा सा रिस्की ज़रूर हो जाता है जब कंटिन्यूसली एक मार्केट ऑलरेडी इतना नीचे आ चुका हो।
हालांकि वो भी ठीक रहा, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं थी। पर दूसरी चीज़ के मार्केट का जो ट्रेंड है, ओवरऑल ट्रेंड, वो नीचे की तरफ बन जाता है। अभी आगे का व्यू जो है वो और भी ज़्यादा नीचे का रहने वाला है। जितने बाउंसेस आएंगे वो सारे के सारे हमारे लिए सेलिंग अपॉर्चुनिटी की तरीके से होंगे, ठीक है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम की तरफ, वहाँ हम देखते हैं किस तरीके का व्यू है। करंट कॉन्ट्रैक्ट यहाँ ओपन हुआ था, पूरे टाइम इसमें स्ट्रेंथ बनी रही शुरुआत के तीन चार दिन, और यहाँ इस हफ्ते के स्टार्टिंग से ही हमने इसमें ये इस तरीके का एक डाउन ट्रेंड देखा है, स्ट्रेट डाउन ट्रेंड, कोई वॉलेटिलिटी नहीं, कोई रेंज नहीं, सिर्फ नीचे के नए के नए प्राइस हमें देखने को मिल रहे हैं। देखिए दोस्तों, Natural Gas 230 के अराउंड ट्रेड कर रही है और 231 इसमें एक प्राइस मैंने आपको बताया था कि जिसके नीचे, मतलब जिसे अगर ये ब्रेक कर देता है तो मार्केट में जो सेलिंग प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। लगातार इसमें एक गिरावट का दौर बना हुआ है। आइए चलते हैं और थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे, वहाँ समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। आइए यहाँ देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसकी जो लास्ट ट्रेडिंग मतलब लास्ट कॉन्ट्रैक्ट था उसमें हमने गिरावट देखी और उसके बाद एक मार्केट को स्ट्रेंथ मिली थी जो कंटिन्यू थी, वो स्ट्रेंथ यहाँ तक भी मिली हुई। उसके बाद इसने इस प्राइस को अभी ब्रेक कर दिया है। ये प्राइस अगर यहाँ पर और थोड़ा सा और सस्टेन करता है, मतलब सिर्फ इतना हो सकता है कि मार्केट यहाँ सस्टेन करेगा इन प्राइसेस पे थोड़ा सा, और उसके बाद फिर से ये एक और नीचे की तरफ एक अपना डाउनवर्ड व्यू बना सकता है। आ, कल इसमें देख देखा जाएगा कैसा एक ट्रेंड रहता है, इन्वेंट्री है तो मार्केट में एक उसका थोड़ा सा असर किस तरीके से रहता है, किस तरीके से Natural Gas के प्राइसेस में उसका इम्पैक्ट पड़ता है, जो गिरावट है वही कंटिन्यू रहती है या फिर थोड़ा सा मार्केट बाउंस करने की कोशिश करेगा। क्योंकि अभी तक जो हम देख रहे हैं उसमें एक प्रेशर ही बन रहा है। अगर इन्वेंट्री के टाइम बहुत मेजर इसमें असर नहीं आया, मतलब अप ट्रेंड नहीं देखने को मिला, तो इस डाउन ट्रेंड को हम कंटिन्यू होते हुए देख सकते हैं। देखिए, दो दिन की स्ट्रेट डाउन साइड रैली के साथ अभी आज की एक्सपेक्टेशन शायद ऐसी रह सकती है कि मार्केट एक रेंज में ट्रेड करे, मतलब नया लो भी लगा देगा पर फिर से बाउंस कर सकता है, ये पॉसिबिलिटी है। और फाइनली जो इसकी क्लोजिंग है वो शायद यहीं कहीं के आसपास हो सकती है। इस रैली को, मतलब इस डाउनवर्ड ट्रेंड को ये कितना कंटिन्यू रखता है, देखिए और ज़्यादा नीचे के लेवल तो हमें ऑब्वियसली आज देखने को मिल सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, पर नीचे के प्राइस पे सस्टेन करना वो थोड़ा सा एक क्वेश्चन मार्क रहेगा उस चीज़ पर। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि टू हंड्रेड थर्टी पे चल रहा है, टू ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर तक के भी लेवल हमें मार्केट में देखने को मिल सकते हैं, पर वहाँ से इंट्राडे में एक बाउंस आने की भी एक्सपेक्टेशन रह सकती है। और ऊपर के प्राइसेस अगर हमें पहले मिल जाते हैं तो वो तो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी हमारे लिए एक अच्छी रहेगी। मतलब ब्लाइंडली नहीं, मार्केट ऊपर के प्राइसेस पे आके जिस तरीके से टर्न करेगा वो हमें देखना होगा कि टर्न कहाँ से ले रहा है। ठीक है, हर लेवल पे अभी हम बात करेंगे। चलते हैं डेली चार्ट्स की तरफ। यहाँ हम देखते हैं कि एक यहाँ पर एक तेज़ी देखने को मिली थी, पर कॉन्ट्रैक्ट ने एक्सपायरी से पहले इस तरीके का मूव दिखाया, नीचे आया फिर ऊपर आया। नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट काफ़ी ज़्यादा गैप अप ओपनिंग के साथ चल रहा था और इसमें एक इस तरीके की स्ट्रेंथ बनी हुई लगातार हमें मिली। करंट कॉन्ट्रैक्ट है, इसमें ओपनिंग तो ऊपर ही चल रही थी, पर इसने दो दिन में जिस तरीके का ट्रेंड दिखाया वो ज़रूर बायर्स के लिए एक कंसर्न है। वो अगर एग्जिट नहीं कर रहे हैं या फिर वो किस तरीके से इस पोजीशन को मैनेज कर रहे हैं वो वो जानते होंगे, पर कहीं ना कहीं एक सेलिंग प्रेशर ज़रूर है, तो वो थोड़ा उन्हें कॉशियसली ट्रेड करना चाहिए मार्केट में। लेवल्स ब्रेक हो चुके हैं, मार्केट को सस्टेन करने में ऊपर के लेवल्स में थोड़ा सा एक प्रॉब्लम ज़रूर होगी। अब हम बात करते हैं उन लेवल्स की जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आज में भी ये थोड़ी देर तक, जब तक इस तरीके का ट्रेंड है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जब तक मार्केट में Natural Gas के प्राइसेस में 233.50 का प्राइस ब्रेक नहीं होता, तब तक इसमें कोई मेजर मूवमेंट आनी ऊपर की तरफ बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। 233.50 यहाँ होगा या फिर इससे थोड़ा सा और ऊपर हो जाएगा यहाँ तक। ठीक है, एक ये प्राइस है जो इसमें ऊपर के साइड में अगर ब्रेकआउट दिखाएगा तो थोड़ा सा इंट्राडे में और थोड़ी सी इसमें स्ट्रेंथ बन सकती है, पर इतना ही काफ़ी नहीं होगा। वो स्ट्रेंथ ज़्यादा देर तक इसलिए नहीं रह पाएगी क्योंकि उसके ही थोड़ा सा ऊपर इसमें और एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल है, वो है 236.70, 236.70 ये प्राइस है। ये प्राइस ब्रेक अगर हो जाता है तो ज़रूर मार्केट जो है वो इस डाउन ट्रेंड को कहीं ना कहीं ख़त्म करने के लिए कोशिश करेगा। ख़त्म हो जाएगा ऐसा नहीं है, ख़त्म करने की कोशिश करेगा इस प्राइस को ब्रेक करने के बाद। अगर ये प्राइस ब्रेक नहीं होता तो ऑब्वियसली मार्केट में यहाँ तक के कुछ लेवल देख कर फिर से एक हम सेलिंग प्रेशर देखेंगे जिसमें नया लो लेवल हमें देखने को मिलेगा। तो ये दो प्राइसेस हैं, पर two thirty six point seven zero अगर इंट्राडे में अगर ब्रेक हो जाता है तो कहीं ना कहीं आपको मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप मार्केट से थोड़ा सा अभी आप सेलिंग में हो या बाइंग में हो, थोड़ा सा आप बाहर बैठ जाइए। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी ट्रेड में ज़बरदस्ती आप पड़े रहें, चाहे उसमें प्रॉफिट हो या लॉस हो। अगर कुछ कन्फ्यूज़न है, देखिए एक बहुत सही बात कही है किसी ने, when in doubt do nothing. तो जब भी आपको कोई शक हो, कोई शंका हो कि अब मार्केट में मैंने ट्रेड ले रखा है, क्या होगा क्या नहीं होगा, बेटर है कि आप बाहर हो जाइए।
अननेसेसरी वो गैम्बलिंग हो जाती है उस टाइम। अगर आपको भी समझ नहीं आ रहा, आप किसी एक्सपेक्टेशन के साथ, किसी एनालिसिस के साथ, ऑब्जर्वेशन के साथ बैठे हुए मार्केट में, तो ज़रूर वो आपका एक सही डिसीज़न हो सकता है, भले ही गलत भी हो, पर आपने कुछ एक एनालाइज तो किया किसी चीज़ को, किसी सिचुएशन को, उसके बेस पर आप बैठे हैं। तो अगर आपको भी कुछ समझ नहीं आ रहा तो उस सिचुएशन में किसी ट्रेड में बने रहने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें अब रिवर्सल कब आएगा, वो प्राइस काफ़ी ऊपर है, वो प्राइस है यहाँ पर, ये लाइन है 247, ये प्राइस अगर ब्रेक होगा तो इसमें रिवर्सल आएगा। और उससे पहले आ, कहीं भी आप बाइंग की ना सोचें, बाइंग की आप तभी सोचें जब 247 ब्रेक हो जाएगा, उससे पहले आपका बाइंग करना Natural Gas के प्राइसेस को वो थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की ज़रूर हो सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा Natural Gas पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।